Hello students, welcome again to learn with Itiman. आज हम करने वाले हैं क्लास एट्थ पॉलिटी का लास्ट चैप्टर। आज आपकी पॉलिटी जो है एट्थ क्लास की वो कंप्लीट हो जाएगी। इससे पहले हम सिक्स और सेवन्थ क्लास की पॉलिटी को कर चुके हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है वो हमने किए हैं। हमने संसद के बारे में देखा, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, यहाँ से जो भी बेसिक चीज़ें थी वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। यहाँ आपने अच्छे से समझ लिया है तो आगे भी आपको सारी बातें समझ में आती जाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। क्वेश्चन नंबर वन, भारत का लड़ाकू विमान सुखोई थर्टी एम के आई किस देश ने बनाया है? तो जो भारत का लड़ाकू विमान सुखोई थर्टी एम के आई है वह बनाया है रूस, रूस द्वारा निर्मित है ये। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण किस देश ने किया है? किस देश ने किया है ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण? तो इसका निर्माण जो है वो रूस और भारत के संयुक्त उपक्रम द्वारा किया गया है। ठीक है, यहाँ पर जो संयुक्त उपक्रम है वो रूस और भारत का है, रूस और भारत के द्वारा ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, भारत का विशाल क्षेत्रफल वाला विमान वाहक युद्धपोत कौन सा है? भारत का विशाल क्षेत्रफल वाला यानी कि बहुत ज्यादा बड़ा है ये, तो यह युद्धपोत कौन सा? युद्धपोत यानी जहाज, तो वो है आईएनएस विक्रमादित्य। भारत का विशाल क्षेत्रफल वाला विमान वाहक युद्धपोत है आईएनएस विक्रमादित्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, भारत का ऐसा टैंक जिस पर किसी भी रासायनिक, जैविक, रेडियो एक्टिव हमले का असर नहीं होता है, तो वो भारत का कौन सा टैंक है जिस पर किसी भी रासायनिक, जैविक, रेडियो एक्टिव हमले का असर नहीं होता है? तो इसका आंसर है टी नाइन्टी भीष्म टैंक जो है उस पर किसी भी रासायनिक, जैविक, रेडियो एक्टिव का हमले का असर नहीं होता है। नेक्स्ट है फाइव, आईएनएस चक्र टू क्या है? आईएनएस चक्र टू क्या है? इसका आंसर है कि यह एक पनडुब्बी है। यह पानी में चलने वाला जहाज है। यह परमाणु संयंत्र युक्त पनडुब्बी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, बीएसएफ के जवान कहाँ तैनात होते हैं? बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इनके जो जवान हैं वो कहाँ तैनात रहते हैं? आंसर है भारत, पाकिस्तान व बांग्लादेश से लगने वाली जो थल सीमा है वहां हमारे बीएसएफ के जवान तैनात रहते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, उत्तर पूर्व के पर्वतीय इलाके में चीन से लगी सीमा पर कौन से जवान निगरानी रखते हैं? उत्तर पूर्व के पर्वतीय इलाके में चीन से लगी सीमा पर कौन से जवान निगरानी रखते हैं? आंसर है भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी। भारत तिब्बत सीमा पुलिस जो है वह उत्तर पूर्व के पर्वतीय इलाके में चीन से लगी सीमा पर निगरानी रखते हैं। नेक्स्ट, समुद्री सीमा की निगरानी कौन से सैनिक रखते हैं? आंसर है तटरक्षक बल। समुद्री सीमा यानी जिसे तट कहते हैं, तो तटरक्षक बल यानी कोस्ट गार्ड, ये समुद्री सीमा की निगरानी रखते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, अग्नि नामक हथियार है। अग्नि नामक हथियार जो है वह है प्रक्षेपास्त्र। प्रक्षेपास्त्र जो है वह एक अग्नि नामक हथियार है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, देश के महत्वपूर्ण औद्योगिक प्रतिष्ठानों और हवाई अड्डों की सुरक्षा कौन करते हैं? देश के महत्वपूर्ण औद्योगिक प्रतिष्ठानों और हवाई अड्डों का सुरक्षा जो है वो कौन करते हैं? इसका आंसर है सीआईएसएफ, जो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, यह औद्योगिक प्रतिष्ठानों और हवाई अड्डों की सुरक्षा करते हैं। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जैसे महत्वपूर्ण व्यक्तियों की सुरक्षा कौन सा सैनिक बल करता है? तो ये हमें पता होना चाहिए कि राष्ट्रपति और हमारे प्रधानमंत्री जो हैं इनकी सुरक्षा कौन सा सैनिक बल करता है? तो ये करता है SPG, special protection group. Special protection group जो है वह हमारे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री इनकी सुरक्षा करता है। तो ये आपका अंतिम प्रश्न था इस चैप्टर का, और इसी तरीके से आपकी पॉलिटी जो है एट्थ क्लास की वो आज समाप्त होती है। आप रेगुलर वीडियोस को देखिए, इनका बेनिफिट जो है वो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, क्लास नाइन्थ। Thank you.